देश में आज जानलेवा कोरोना वायरस की दूसरी लहर जब कमजोर पड़ती नजर आ रही है, देश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के एक लाख छह सौ छत्तीस नए मामले सामने आए हैं। वहीं कल दो हज़ार चार सौ सत्ताईस लोगों की मौत हो गई। हालांकि कल एक लाख चौहत्तर हजार तीन सौ निन्यानबे लोग ठीक भी हुए हैं। भारत में पिछले चौबीस घंटे में आए कोरोना वायरस के नए मामले इकसठ दिनों से सबसे कम हैं। इससे पहले सबसे कम केस सात अप्रैल को दर्ज किए गए थे, तब एक दिन में एक लाख पंद्रह हजार से ज्यादा केस सामने आए थे। मंत्रालय ने जानकारी दी है कि देश में अब दैनिक पॉजिटिविटी रेट छह दशमलव तीन चार फीसदी हो गई है। वहीं देश में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना वायरस वैक्सीन की तेरह लाख नब्बे हजार छह सौ सोलह डोज लगाई गई हैं, जिसके बाद कुल वैक्सीनेशन का आंकड़ा तेईस करोड़ सत्ताईस लाख छियासी हजार चार सौ बयासी हो गया है। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद ने जानकारी दी है कि भारत में कल कोरोना वायरस के पंद्रह लाख सत्तासी हजार पाँच सौ नवासी सैंपल टेस्ट किए गए हैं, जिसके बाद कल तक कुल छत्तीस करोड़ तिरसठ लाख चौंतीस हजार एक सौ ग्यारह सैंपल टेस्ट किए जा चुके हैं। वहीं बात करें तो कोरोना के नए स्ट्रेन के ब्रिटेन, साउथ अफ्रीका और ब्राजील वेरिएंट के मामलों की, तो स्वास्थ्य विभाग के अनुसार पिछले सोमवार को एक हजार एक सौ एक नए मामले, मंगलवार को पाँच सौ छह नए मामले, बुधवार को नौ सौ तिरपन नए मामले, गुरुवार को एक हजार पाँच सौ तिरपन नए मामले, शुक्रवार को एक हजार तीन सौ पच्चीस नए मामले, शनिवार को एक हजार पाँच सौ सैंतीस नए मामले, रविवार को एक हजार नौ सौ बावन नए मामले और आज सोमवार को आठ सौ उनसठ नए मामले सामने आए हैं, जिससे देश में संक्रमितों की संख्या चौवन हजार एक सौ सत्तासी से पचपन हजार छियालीस हो गई है। नए स्ट्रेन के कुल मामलों में रिकवरी लगभग सत्तर प्रतिशत के करीब है और जहां पहले पचास से सौ नए स्ट्रेन के मामले सामने आ रहे थे, अब वो हजार या पंद्रह सौ से कम नहीं आ रहे हैं, जो डराने वाली बात है। कोरोना वायरस और कोरोना वैक्सीन से जुड़ी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।